हेलो एवरीवन, welcome to Hamari Sarkari Naukari. तो DRDO में जो है फिर से वैकेंसी आई है JRF पोस्ट के लिए। कुछ दिन पहले जो है आपका एक पोस्ट आया था, JRF के लिए ही आया था, ठीक है, मगर उसमें जो है ब्रांच नोटिफाइड जो था वो मैकेनिकल था और इलेक्ट्रिकल था, मगर यहाँ पे और कुछ ब्रांचों को जो है मौका दिया जा रहा है। तो ये जो ऑफिशियल PDF मैं उसके बारे में बताता हूँ। तो यह DRDO में वैकेंसी आया है और जनरली जो है इसका सैलरी जो होता है ना वो 31,000 ही होता है, 31,000 के आसपास। तो आज का जॉब अपडेट्स हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये जो जॉब अपडेट है यहाँ पे जो है ये जॉब अपडेट है DRDO में आया है, ठीक है। अब जो है ये जो है ब्रांच जो इस बार थोड़ा सा आपको इन्हांस करके दिया है, थोड़ा सा अलग अलग ब्रांच दिया है। देखिए तो एक शिप जो है यहाँ फेलोशिप, एक जो आया है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में आया है एक पोस्ट, ठीक है। तीन पोस्ट जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन यानी ईसी में आया है, और टू जो है एंटिसिपेटेड वैकेंसी जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आया है। अब जो है इसका Educational Qualification की बात करें तो यहाँ graduate degree from recognised university in professional course BE BTech in first division in respective subject with GATE और post graduate degree from recognised university in professional course ME MTech in first division both at graduate and post graduate level in respective subject. अब देखिए जनरली जो है इसका क्वालिफिकेशन ये होता है कि आपका बीई बीटेक जो हो वो फर्स्ट क्लास में होना चाहिए और, और नहीं हिंदी में और कहिए, और जो है आपका गेट जो है क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है, गेट में अच्छा स्कोर होना चाहिए तो सिलेक्शन होगा। और अब इंग्लिश वाला और यहां पे, ठीक है, या, या फिर आपको जो है पीजी होना चाहिए प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी से फर्स्ट क्लास से, तो ये हो गया। अब जो है यहां पे जो स्टेपन के तौर पे आपको जो मिलेगा वो 31,000 पर मंथ मिलेगा, 31,000 रुपया मिलेगा, ठीक है। अब अपर एज लिमिट की बात करें तो 28 ईयर फॉर JRF, JRF post के लिए जो है 28 साल दिया गया है 30 जून 2022 तक। इसका मतलब ये हुआ कि इस फॉर्म का लास्ट डेट भी मेरे हिसाब से 30 जून ही होगा, ठीक है। The upper age limit shall be relaxable to the candidate belonging to scheduled caste, scheduled tribe and OBC as per government of India. तो यहाँ एससी, एसटी और ओबीसी, पीडब्ल्यूबीडी भी है क्या, तो इन लोगों को जो है आपको थोड़ा सा राहत मिलेगा, एज रिलैक्सेशन होगा। तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो रूल एंड रेगुलेशन होंगे उसके तहत जितना आपको मिलना रहेगा उतना मिलेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ूं, मैं टेन्योर का बात करूं तो यहां पे 2 साल का आपको extendable up to maximum of 4 year as per provision of scheme of research fellow in DRDO। तो 2 साल फिर जो है एक्सपेंड भी कर सकता है और 4 साल तक भी हो सकता है, मगर मैक्सिमम लिखा हुआ है यहां पे 4 वर्ष, ठीक है। अब जनरल इंस्ट्रक्शन की बात करें तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट आपको कहां पे इसको जाके भरना है, इनवाइटेड अप्लाइड हो वेबसाइट, वेबसाइट बता देता हूं मैं दो ठो, www.rac.gov.in पे जाइएगा, वहां पे आप दूसरा क्या है drdo.gov.in, वहां जाइएगा तो ये ऑनलाइन आप एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन करिएगा, फॉर्म भरिएगा, ठीक है। अब candidate are requested to ensure that their eligibility with respect to age, discipline, qualification, etc and the proceed for registration online and upload supporting document। तो इस बात का ध्यान रखना कि आप पूरा एकदम श्योर हो जाना, जो चीज आप दे रहे हो सब कुछ कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब the marks obtained in qualifying exam are to be mention in percentage. तो आपका जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है उसमें जो है मार्क्स जो होना चाहिए वो परसेंटेज होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे दिखा है कि in case of CGPA candidate are requested to convert the CGPA into percentage as per university norms and upload the supporting document. देखिए तो यहाँ पे जो सीजीपीए होता है परसेंटेज, उसको आपको कन्वर्ट करना है परसेंटेज में। कॉलेज का जो है हर कॉलेज का अलग अलग परसेंटेज का ये रहता है, एक परसेंटेज कन्वर्शन सर्टिफिकेट मिलता है, उसमें जो है आपका परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए कुछ भी मल्टीप्लिकेशन होता है, 9.75, 9.772, 9.70, इस तरीके से जो है परसेंटेज में कन्वर्शन सर्टिफिकेट भी मिलता है, उसके हिसाब से आप डाल दीजिएगा और वो भी अटैच करना है आपको। Shortlisted candidate will be intimated by email and will be called for a written test and or online interview at lrd dot slash TTC Bengaluru tentatively during first week of July 2022। अब देखिए ये जो है बेंगलुरु का जॉब है, और परसों तरसों में एक DRDO का फिर जॉब बनाया था, उसमें वो DRDO का जो आया था वो हैदराबाद के लिए था, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। तो ये जो है बेंगलुरु है, अगर आपका शॉर्ट लिस्टिंग होगा तो आपको जो है इंटरव्यू के लिए जो है एलआरडी टीटीसी बुलाया जाएगा। टेंटेटिवली जो है ड्यूरिंग एग्जामिनेशन जो होगा वो जुलाई फर्स्ट वीक में, फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई 2022, तो 30 तारीख लास्ट डेट है, उसके बाद आपको अपडेट मिलेगा। तो उस हिसाब से जो है आप लोग रेडी रहिएगा, अपने आप को रेडी करके रखिएगा, ठीक है। Candidates will be essentially required to produce original certificates, यहाँ पे testimonials with respect to qualification and experience for verification and submit one self attested copy of the original at the test interview. तो ये जो PDF है ना, मैं आपको बकायदा यहाँ पे लिंक में डाल दूंगा, आप उस चीज को देख लीजिएगा। अब देखिए आपको जो भी आपको मिल रहा है टर्म्स एंड कंडीशन टीएनसी जो भी है वो चीज आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब application are advised to monitor the website periodically for any updates. देखिए तो ये बिल्कुल ये है कि आपको अपडेट हमेशा देखते रहिएगा वेबसाइट पे जाके कि कुछ मेरा शॉर्ट लिस्टिंग हुआ है, अपडेट ऐसे करके आप चौकन्ना रहिए। जॉब लेना है तो चौकन्ना रहना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे it may please be noted that officer of fellowship does not confer on fellows any right of observation in DRDO। चलिए ठीक है, हटाइए। अब यहां पे देखिए online date for online application जो है ये 12 जून 2022 है। इस फॉर्म का जो है ये 12 जून 2022 है।
तो 12 जून से ये स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और यहां पे ये थर्ड लास्ट डेट जो है इसका closing date of online application, आपका एज जो है, वैसे तो ये एज जो है आपका वो 30 जून से ही निर्धारित करेगा, मगर जो है इसका थर्ड जून जो है वो लास्ट डेट है, ठीक है। और कंडक्ट ऑफ रिटन टेस्ट जो लिखा ही हुआ था थर्ड वीक ऑफ जुलाई, यहां थर्ड वीक लिखा है। अभी मैं एक चीज और देखता हूं यहां पे क्या लिखा हुआ था। अब जो है यहां पे एक चीज एक चीज लिखा हुआ है, यहां पे देखिए, यहां पे लिखा हुआ है Bengaluru tentatively during first week of July 2022। अब देखिए यहां पे क्या लिखा है, short listed candidate will be intimated by email and will be called for a written test and online interview at LRD TTC Bengaluru. यहां पे लिखा हुआ है फर्स्ट वीक, यहां पे जुलाई का फर्स्ट वीक लिखा हुआ है टेंटेटिवली, और यहां लिखा हुआ है conduct of written test interview third week of July. अब जो है यहां पे देखिए, यह जो ये जो नोटिफिकेशन आया है इसमें ही क्या बोलते हैं, कंट्राडिक्ट हो रहा है। तो आप लोगों को क्या रहना है, आप लोगों को अपडेट रहना है। वैसे मेरे हिसाब से थर्ड जुलाई अगर लास्ट डेट है तो फर्स्ट वीक तो कम ही चांस है वो जाएगा आगे, ठीक है, मेरे अंदाजा से। तो आप लोग इस फॉर्म को भरिए और सिलेक्शन पाइए। Thank you so much. और हमारी सरकारी नौकरी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और वीडियो जो भी आपके पास आता है उसे लाइक करते रहिए, जिससे कि हम लोगों का जो है हौसला अफजाई होता रहे, हम लोग भी और जोश के साथ एकदम वीडियो बनाते रहें और आपको हमेशा की तरह अपडेट मिलता रहे time to time. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।